मंत्रा Home Remedies में आप सवी लोगों का स्वागत है आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ऐसे कौन से सपने होते हैं जो संकेत देते हैं कि भविश्य में हम लोगों को खुशी मिलने वाली है तो आए जानते हैं और साथ ही साथ मैंने आप लोगों को अपने पुराने वाले वीडियो में बताया है कि सपने में पानी देखने का क्या मतलब होता है और भूत देखने का क्या मतलब होता है तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि ऐसे कौन से सपने होते हैं जो हमें निकट भविष्य में कोशकबरी देने का संकेत करते हैं सबसे पहला अगर आप अपने सपने में साप को देखेंगे तो इसका मतलब है कि आपको निकट भविश्य में धन की प्राप्ती होने वाली है अगला अगर आप अपने सपने में अनार को देखेंगे तो इसका मतलब है कि आपको संतान की प्राप्ती निकट भविश्य में होने वाली है आम के पेड़ को देखना सपने में बहुत शुब माना गया है इसका मतलब है कि आपको आगे आने वाले निकट भविश्य में कोई ना कोई खुशकबरी अवश्य मिलेगी अगला अगर आप इमली को देखें सपने में तो उसका मतलब होता है कि संतान की प्राप्ती होने वाली है छोटे बच्चों को देखना सपने में बहुत ज़्यादा शुब माना गया है उसका मतलब होता है कि यश की प्राप्ति आपको निकट भविश्य में अवश्य मिलेगी अगला अगर आप अपने आपको सेब खाते वे देखें या आप किसी भी प्रकार से सपने में सेब देखें तो उसका मतलब होता है कि जो भी आपकी दिक्कत और परिशानिया हैं वो दूर होईंगी अगला, अगर आप सपने में शीशा देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि जो भी आपका अटकाुआ काम है वो अवश्य पून होगा अगला अगर आप सपने में रात को लाल फूल देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि जो भी आपकी दिक्कते हैं वो दूर होईगी अगला अगर आप सपने में खेत देखते हैं हरा भरा खेत तो उसका मतलब होता है कि आपके स्वास्थ में आपको लाब मिलेगा बेमारी और रोग दूर होईंगे अगला अगर आप सपने में नाखुन देखते हैं तो उसका मतलब होता है बहुत जादा शुब और धन का लाब अभी के लिए बस इतना ही सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए ग्यान मंत्रा होम रेमिडीज